ये गर्मा गर्म ब्रेड रोल बनाने का अगर आप मेरा ये Method एक बार फॉलो करेंगे तो I am sure आप ये बार बार बनाना पसंद करेंगे और एक बढ़िया सा नाश्ता जो है आप इन ब्रेड रोल से रेडी कर सकते हैं। Hello friends, welcome to Shilpa's food court. आज हम बनाने जा रहे हैं bread rolls. Bread rolls बनाने का एक बहुत ही इजी सा Method मैं आपसे शेयर करूंगी, जिससे आपके bread rolls भी बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Bread rolls बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ बॉइल्ड आलू लिए हैं, अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है और जो हरा धनिया है उसे बारीक काट के लिया है। साथ ही मैंने दो प्याज है उसे बारीक कट करके लिया है। मसालों में मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर और नमक ये हम यूज़ करेंगे। साथ ही हम यूज़ करेंगे Garam masala powder. मैंने एक पैन पे थोड़ा सा ऑयल डाला है, दो चम्मच हम ऑयल ऐड करेंगे। मसाला बनाने के लिए बहुत ज़्यादा ऑयल ना करें, नहीं तो बहुत ऑयली बनेगा आपका जो ब्रेड रोल है। जीरा ऐड करेंगे हम थोड़ा सा। अदरक लहसुन का जो पेस्ट है वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। मैंने एक हरी मिर्च भी इसके साथ में ही पेस्ट में ऐड की थी। इसे हम अच्छे से saute करेंगे तब तक जब तक कि ये अदरक और लहसुन का एक जो कच्चा सा जो स्मेल है वो चला नहीं जाता। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं हमारी बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को अच्छे से हमें saute करना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, थोड़ा सा एक पिंकिश होने तक खाली इसे हमें फ्राई कर लेना है अच्छे से मसाले के साथ। ये देखिए अदरक लहसुन और जीरा के साथ में प्याज जो है अच्छे से saute हो रहा है। कंटिन्यू आप चलाते जाएं इसे। अब हम इसमें मसाले ऐड कर रहे हैं। मैंने एक चम्मच इसमें नमक ऐड किया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। लाल मिर्च पाउडर मैंने इसमें ऐड किया है दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। धनिया पाउडर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच और एक चम्मच गरम मसाला मैंने इसमें ऐड कर लिया है। और इन मसालों को अभी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे प्याज के साथ में। ये देखिए इस तरह से मसालों को हमें मिक्स करना है। इसमें हम पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करेंगे, ऐसे ही आपको ऑयल में ही प्याज और अदरक लहसुन के साथ सूखे मसाले अच्छे से भून लेने हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हमारे बॉईल किए हुए और मैश किए हुए आलू। बॉईल करके मैंने आलूओं को अच्छे से मैश कर लिया है और इस मसाले में अभी हम इसे ऐड करके अच्छे से इन्हें मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ। अच्छे से आलू का मसालों में मिक्स होना ज़रूरी है, नहीं तो कहीं पे आपको थोड़े मसाले ज़्यादा लगेंगे, कहीं कम, तो इसीलिए इन्हें प्रॉपरली अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। ये देखिए मैंने बहुत अच्छे से मसालों को आलूओं में मिक्स कर लिया है।
और इसे अभी मैं एक प्लेट में निकाल के ठंडा करने के लिए रख रही हूँ। आधा घंटा हम इन्हें फैन के नीचे थोड़ा रख देंगे ताकि ये ठंडे होके रूम टेम्परेचर पे आ जाए। मसाला हमारा ठंडा हो गया है, अभी हम Bread Rolls बनाना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए, मैंने ब्रेड ले ली है। इसके जो कॉर्नर्स हैं, ये कॉर्नर्स हम निकालेंगे। मैं दो तरह से आपको आज ब्रेड रोल बनाना बताऊंगी, एक कॉर्नर्स निकाल के और एक कॉर्नर्स के साथ में। दोनों भी जो मेथड्स है वो एक ही जैसी है, लेकिन कॉर्नर्स के साथ में जो है ये जो हार्ड वाला पार्ट है वो रिमूव हो जाता है और विदाउट कॉर्नर में हम वो रिमूव करके बनाते हैं। ये देखिए, मैंने कॉर्नर्स रिमूव कर ली है। एक बाउल में मैंने पानी ले लिया है। ब्रेड को हम पहले पानी में ऐसे भिगोएंगे और ऐसे हाथ पे अच्छे से दबा के उसका पानी पूरा निकाल लेंगे। अब मैं इसमें अपनी जो स्टफिंग है आलू की वो भरूंगी अंदर। ऐसे उसके अंदर आपको आलू की स्टफिंग डालनी है और इस तरह से अच्छे से प्रेस करके ये जो ब्रेड है इसे पूरा रोल कर देना है। ये देखिए, ऐसे अपने पाम की हेल्प से आपको रोल रोल इसको अपने हाथों के अंदर ही घुमाते जाना है और एक ओवल शेप का जो ब्रेड रोल है, थोड़ा सा पानी लगा के हाथ में आपको इसको पूरा परफेक्ट ओवल शेप देना है। हमने कॉर्नर्स निकाल ली थी, ये हमारा विदाउट कॉर्नर्स वाला जो है एक ब्रेड रोल बनके तैयार है। ये देखिए, बहुत ही स्मूथ सा बना है, बहुत ही अच्छा सा बना है। अभी मैं कॉर्नर्स के साथ आपको बनाती हूँ। मेरे घर पे मैं जब भी बनाती हूँ तो मैं ये कॉर्नर्स रिमूव नहीं करती, क्योंकि फ्राई करने पे ये बहुत ही क्रंची हो जाते हैं और बहुत ही tasty लगते हैं खाने में। तो आप किसी भी Method से बना सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। अभी ये देखिए, अच्छे से वापस वैसे ही हम इन्हें पाम की हेल्प से रोल करेंगे और रोल करते करते ये देखिए ऑलमोस्ट दोनों सिमिलर ही है, कुछ उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। ये देखिए, इस तरह से मैंने ये कॉर्नर्स के साथ एक और ब्रेड रोल बना लिया। ये देखिए, दोनों भी हमारे रेडी हैं, विदाउट कॉर्नर्स वाले ब्रेड के और कॉर्नर्स वाले ब्रेड के। सारे मैंने इसी तरह से बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब 10 मिनट बाद मैं इन्हें deep fry करूंगी। पैन में तेल मैंने गरम कर लिया है। अभी मैं उसमें अपने bread rolls deep fry करने के लिए डाल रही हूँ। ये देखिए, इस तरह से हम थोड़े-थोड़े करके डालेंगे, एक साथ बहुत ज़्यादा क्राउडेड नहीं करना है आपको पैन को। और डालने के बाद पहले एक साइड अच्छे से फ्राई होने देना है, उसके बाद ही हम इन Bread Rolls को पलटेंगे। ये देखिए, एक साइड से ये गोल्डन ब्राउन हो रहा है अच्छे से, तो अभी हम इनको दूसरे साइड में पलटेंगे। ऑलमोस्ट एक दो तीन मिनट में एक साइड अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाता है। फिर हम इन Bread Rolls को अच्छे से पलट पलट के पूरा गोल्डन होने तक अच्छे से जो है वो तल लेंगे। ये देखिए, एक साइड गोल्डन हो गया है। अभी हम इनको टर्न कर देंगे। दिखने में जितने ये डिफिकल्ट लगते हैं बनाना, उतना बनाना एक्चुअली है नहीं इनको। थोड़ी सी खाली आपको अगर ट्रिक्स पता है तो आप इजीली इनको बना सकते हैं। ये देखिए, दोनों साइड से जो हमारे, अ, Bread Rolls है वो बहुत ही अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं।
बस ये परफेक्ट कलर है, इसी में आपको इन्हें रिमूव कर लेना है। ऑयल ऐसे स्ट्रेन करते हुए हम इनको रिमूव कर लेंगे। ये देखिए मैंने इन्हें रिमूव कर लिया है। अब मैं अपना दूसरा बैच इसमें ऐड कर दूंगी। इस तरह से आप दो तीन दो तीन करके ही एट अ टाइम डालें। ये देखिए सेकंड भी मैंने डाल दिया। इस तरीके से सारे मैंने फ्राई कर लिए हैं। गर्मा गर्म ब्रेड रोल बन के रेडी है। सॉस के साथ, टोमेटो चटनी के साथ, किसी के भी साथ आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें। एक बहुत ही परफेक्ट नाश्ता आप इससे बना सकते हैं। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के साथ। Bye bye.